नमस्कार, आप देख रहे हैं FaridabadNews, मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। अभी अभी एक बहुत ही घिनौनी वारदात हुई है, बहुत ही गंभीर वारदात हुई है, शर्मनाक वारदात हुई है, जो हमारे फरीदाबाद की शान है और बहुत अच्छे समाज सेवी हैं, जो हमेशा बुराइयों के खिलाफ लड़ते हैं। पूर्व वायु सेना ऑफिसर रह चुके हैं, विंग कमांडर रह चुके हैं, Satinder Singh Duggal उनका नाम है। अभी अभी उनके ऊपर ओजोन सोसाइटी जो फरीदाबाद में है, ग्रेटर फरीदाबाद नहर पार, वहाँ के ही कुछ आपराधिक तत्वों ने हमला किया है और जानलेवा हमला किया है। वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, लेकिन पिछले पाँच छः महीने पहले भी उन पर हमला हुआ था। रेड लाइट पर उनकी कार पर हमला हुआ था, उन्हें भी बहुत ज़्यादा चोट आई थी। उस वक्त वो सर्वोदय में एडमिट हुए थे। आज उनकी सोसाइटी में ही कोई खटाना वटाना ऐसे कुछ लोगों का नाम आ रहा है, उन्होंने हमला किया है। तो बहुत शर्मनाक है, जो सेना में ऑफिसर रह चुके हैं ऐसे लोगों पर हमला हो रहा है फरीदाबाद में। और जो पिछले केस में जो अपराधी थे उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई नहीं हो पाई, इसी वजह से उनका हौसला बढ़ गया और आज दोबारा हमला हो गया। मैं उनकी फ़ोटो दिखाता हूँ, काफ़ी चोट आई है। ये देखिए, थोड़ा सा ब्लड है, इसको कवर करूँगा, लेकिन देखिए आँखों पर, देखिए आँखों पर कितनी चोट है, आँखें भी फूल गई हैं, पूरा चेहरा फूल गया है। ब्लड है इसीलिए कवर कर रहे हैं क्योंकि ये वीडियो ब्लॉक हो जाएगा, बैन हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा इनको चोट आई है। ये देखिए दुग्गल साहब हैं, ये देखिए ऑफिसर हैं, ऑफिसर रह चुके हैं, अभी वकील भी हैं और फरीदाबाद के अच्छे समाज सेवी हैं, बहुत अच्छे वक्ता भी हैं, बहुत अच्छे नेता भी हैं, बहुत अच्छे समाज सेवी भी हैं, बहुत अच्छे वकील भी हैं। तो इन पर हमला हुआ है, इन्होंने मैसेज भी दिया है, मैं पढ़ता हूँ। एक बार फिर सतिंदर दुग्गल जी पर जानलेवा हमला, इस बार सोसाइटी के अंदर ट्रीटमेंट क्यूआरजी सेक्टर 16 में हो रहा है। सोसाइटी वासियों द्वारा जानलेवा हमला एक बार फिर। और 233/2021 यानी 233 एफआईआर नंबर है जो 2021 में दर्ज हुई थी, 2021 में हमला हुआ था। केस से रिलेटेड आप लोग देख रहे हैं, देख रहे हैं आप लोग।
इस तरह हमला हो जाता है। जो एक वकील भी है और सेना में ऑफिसर भी रह चुका है, अभी समाज सेवा के क्षेत्र में पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। ग्रेटर फरीदाबाद में जो भी समस्याएं हैं, चाहे बिजली की समस्याएं हों, सीवरेज की समस्याएं हों, चाहे डेवलपमेंट की बात हो, चाहे भ्रष्टाचार की बात हो, हमेशा आगे खड़े रहते हैं, हमेशा आवाज़ उठाते हैं। सोसाइटी में भी बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार था, उसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई। फिर कुछ लोग उनके खिलाफ हो गए और उनको टारगेट किया। एक बार हमला हो चुका है, आज दोबारा हमला हुआ है, जो बहुत ही दुखद है, बहुत ही निंदनीय है। अब देखते हैं फरीदाबाद पुलिस प्रशासन फिर से कोई ढील देता है इन आपराधिक तत्वों को या इनके खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई करता है। तो आप लोग वीडियो शेयर करें ताकि ऐसे आपराधिक तत्वों के खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई हो सके। FaridabadNews से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।